देख सकते हैं गाइस 12 वोल्ट का लाइट यहाँ पर प्रॉपर तरीके से ग्लो कर रहा है गाइस, प्रॉपर तरीके से ये जल रहा है, यानी हमारा सर्किट सक्सेसफुली वर्किंग है guys.
Hello guys, Indian experiment YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको एक AC to DC LED light driver circuit बनाकर दिखाने वाला हूँ। गाइस इस सर्किट को आप 220 volt AC input देके 3 वोल्ट से लेकर 250 वोल्ट तक का DC output आप ले सकते हो। और गाइस इससे आप कोई भी LED corp chip या नॉब चिप आराम से चला सकते हो। तो गाइस इसे कैसे बनाना है फुल डिटेल्स में इस वीडियो में मैंने बताया, तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए और गाइस चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए जल्दी से गाइस इस सर्किट को बनाना स्टार्ट करते हैं।
Guys AC to DC LED light driver circuit बनाने के लिए मैं कुछ इस टाइप का capacitor यूज़ करने वाला हूँ गाइस। देख सकते हैं इसका नंबर 823J 400 volt का एक capacitor है गाइस। इसको मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ किया है, 20 रुपये का एक capacitor मुझे मिला है गाइस। इसके बाद गाइस आपको एक 560K का resistor लेना है गाइस और capacitor के दोनों पॉइंट पर इसको इस तरह से इसको शोल्डिंग कर देना है गाइस। इसके बाद गाइस आपको कुछ इस तरह का एक ब्रिज रेक्टिफायर बना लेना है गाइस। देख सकते हैं गाइस ये डायोड नंबर है N4007। इसमें कुल 4 डायोड मैंने यूज़ किया है गाइस। देख सकते हैं ये दोनों पॉइंट है गाइस इसके AC input वाले और ये दोनों पॉइंट है गाइस इसके DC output वाले गाइस। यहाँ से हमें DC positive output मिलेगा और यहाँ से हमें नेगेटिव आउटपुट मिलेगा। तो गाइस ये वाला साइड जो है गाइस, यहाँ पर जो capacitor का ये पॉइंट है इस पर इसको शोल्डिंग कर देना है गाइस। इसके बाद गाइस आपको एक 4.7 माइक्रोफेरेड 250 volt का capacitor लेना है गाइस। और गाइस देख सकते हैं यहाँ पर capacitor में दो पॉइंट है, ये है इसका नेगेटिव पॉइंट गाइस, यहाँ पर व्हाइट कलर की पट्टी बनी है और गाइस इस साइड वाला ये है इसका पॉजिटिव पॉइंट। और गाइस जो हमारा ब्रिज रेक्टिफायर है इसमें देख सकते हैं ये है इसका पॉजिटिव आउटपुट गाइस और ये है इसका नेगेटिव आउटपुट। तो गाइस कुछ इस तरह से इसके कनेक्शन कर देना है, पॉजिटिव के पॉजिटिव के साथ, नेगेटिव के नेगेटिव के साथ। तो चलिए फटाफट इसके कनेक्शन भी मैं यहाँ पर कर देता हूँ। इसके बाद गाइस आपको और एक 560K का resistor लेना है गाइस और यहाँ पर देख सकते हो जो आउटपुट वाले पॉइंट है गाइस, ये है इसका पॉजिटिव आउटपुट और ये है इसका नेगेटिव आउटपुट। इन दोनों पॉइंट पर इसको इस तरह से शोल्डिंग कर देना है गाइस। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं हमारे कनेक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। देख सकते हैं जो ब्रिज रेक्टिफायर है उसका एक पॉइंट बचा है और capacitor का एक पॉइंट बचा है गाइस। ये है AC input के लिए, यहाँ से 220 AC input आएगा गाइस। और गाइस देख सकते हैं ये जो दूसरा साइड है जहाँ पर हमने capacitor शोल्डिंग किया गाइस, ये है इसका DC output guys. यहाँ से हमें पॉजिटिव आउटपुट मिलेगा और यहाँ से हमें नेगेटिव आउटपुट मिलेगा गाइस। तो चलिए फटाफट यहाँ पर भी मैं वायर कनेक्ट कर देता हूँ।
तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सर्किट बनकर अभी रेडी हो चुका है। देख सकते हैं गाइस किस तरह से हमने इसके कनेक्शन किया है। चलिए गाइस जल्दी से इस सर्किट को चेक कर लेते हैं गाइस आउटपुट में कितना वोल्टेज आ रहा है और गाइस इस पर कोई लाइट चल पाता है कि नहीं चल पाता है ये भी चेक कर लेते हैं गाइस। सबसे पहले गाइस इस सर्किट का आउटपुट वोल्टेज चेक कर लेते हैं, आउटपुट में कितना वोल्टेज आ रहा है गाइस। तो गाइस अभी देख सकते हैं आउटपुट में गाइस 280 वोल्ट आ रहा है गाइस मैक्सिमम। तो सबसे पहले गाइस इस सर्किट पर हम 12 वोल्ट का लाइट चेक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है 12 वोल्ट DC और गाइस यहाँ पर इसका वोल्टेज भी लिखा है 2.4 वोल्ट। तो चलिए इसको कनेक्ट करते हैं इसमें और देखते हैं ये ऑन होता है कि नहीं होता है। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं मैंने वो लाइट के कनेक्शन कर दिए गए। तो चलिए मैं स्विच को ऑन करता हूँ और देखते हैं हमारा लाइट यहाँ पर ऑन होता है कि नहीं होता है। गाइस स्विच को ऑन करने से पहले मैं आपको एक बार बता दूँ गाइस, जैसे यहाँ पर स्विच ऑन होगा गाइस यहाँ पर 220 volt AC input आएगा। आपको यहाँ पर हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना है, अदरवाइज आपको बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर शॉक लग सकता है गाइस और आपको हार्म हो सकता है। तो गाइस ये अपने रिस्क पर आप कर सकते हो। तो गाइस मैंने अभी देख सकते हैं स्टूडियो का लाइट थोड़ा कम कर दिया है। तो चलिए अभी स्विच को मैं ऑन करता हूँ। देख सकते हैं गाइस 12 वोल्ट का लाइट यहाँ पर प्रॉपर तरीके से ग्लो कर रहा है गाइस, प्रॉपर तरीके से ये जल रहा है, यानी हमारा सर्किट सक्सेसफुली वर्किंग है गाइस। गाइस इस पर अभी ये वाला लाइट चेक करेंगे। देख सकते हैं गाइस ये नॉब चिप है गाइस, 220 वोल्ट ऑपरेटेड है गाइस। ये यहाँ पे 220 volt AC input देने पर ये ऑन होता है। तो गाइस अभी देख सकते हैं यहाँ पर सर्किट की कनेक्शन मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो चलिए गाइस मैं स्विच को अभी एक बार ऑन करता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं ये हमारा जो नॉब चिप है गाइस अच्छी तरह से वर्क कर रहा है गाइस। इस पर देख सकते हैं यानी सर्किट हमारा सक्सेसफुली वर्किंग है गाइस।
तो यार गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। ये AC to DC LED light driver circuit कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आ गई तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और कैसे ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और कैसे ये वीडियो अपने इंजीनियर दोस्तों के साथ भी आप शेयर कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।